हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टो स्टोरी टीवी, आज हम आपके लिए लिकर आये हैं PSI लवगी कहानी, एक कहानी है हॉली और जरी की, दोनों बड़ा प्यार है, पर दोनों आपस में लड़ते भी रहते हैं, मैंहेटन के इस फ्लैट में दोनों एक साथ रहते तो हैं, पर इन दो रिकॉर्डिंग भी है, इस रिकॉर्डिंग में जरी की आवाज है, जरी कहता है कि मैं तुम्हें जगे जगे खत लिभीजता रहूंगा, तो मैं उन खतों को फॉलो करना है, जरी ने ये भी खाया है कि तुम कभी भी पता लगानी कुशिश मत करना, कि ये खत तुम तक कैस नहीं पाई जैरी के कहे अनुसार अब हॉली अपने दोस्तों के साथ पहुंचे आईरलेंड वहाँ एक होटल में रुपती है यह घर काफी खुबसूरत है इसके बाद यह फिशिंग के लिए जाते हैं यहां फिशिंग करते हुए यह तीनों यहां फश जाते हैं दरसल इनका और खो जाता है यहां विलियम है जो कि इन्हें बचाने आता है विलियम काफी पहले जैरी के साथ उसके बैंड में शामिल था वो यहां के पब में गाना गाता है हॉली जब भी विलियम को देखती है उससे जैरी की यादा जाती है इसलिए तो उसने उसे इन्वाइड कर ल विलियम यहां पताता है कि वह किस तरह जैरी को पसंद करता था दोनों में काफी दोस्ती थी। यहां विलियम में जैरी की कुछ और भी बातें बताईएं जिसे सुनकर हॉली अब फिर से अपने आपको आखर्शित महसूस कर रहे हैं। अगले दिन हॉली पहुंची है जैरी के घर, यहां उसे एक और खत मिला है, इस खत में लिखा है कि किस तरह हॉली और जैरी पहले बार मिले थे, यह मुलागात भी कुछ अजीब थी, दरसल हॉली यहां नेशनल पार्क विजिट करने आई थी, पर वो रास्ता भटक गी थी, रास्ते में उसे जैरी मिला था, दोनों में बातचीत हुई और इसके बाद दोनों एक दूसरे से प्यार कर बैठे, इसके बाद यह प्यार शादी में बदल गया, हॉली अपनी छुटिया मना कर वापस अपने घर आ गई है, यहां उसे एक और खत मिलता है, इस खत में जैर इन्वाइट करता है, दोनों यहां डिनर करने जाते हैं, डिन्यल कहता है कि काफी पहले से हॉली से प्यार करता है, यह बात सुनकर डिन्यल को अच्छा नहीं लगा और वो यहां से जा रहा है, इस सब के बाद अब हॉली को अंतिम खत मिला है, यह खत दर असल पाट्रिसय की अंतिम इक्षा को पूरा कर रही थी दरसल जरी ने पट्रीसा से वादा लिया था कि उस सारे खतों को उस तक पहुचाता रहेगा अंतिम खत में जरी ने मेंशन किया है कि वो चाहता है कि हॉली के जिंदेगे में प्यार वापस है हॉली इसके लिए ट्राई भी करती है वो डेनियल से मिलती है दोनों बातों बातों में एक दूसरे को किस करते हैं पर इसके बाद भी बात बन नहीं भाई हॉली को ऐसा लगा कि वो अपने भाई को किस कर रही है डेनियल को भी वो फिलिंग नहीं आई इस तरह दोनों ने डिसाइड किया है कि अब वे हमेशा फ्रेंड्स रहेंगे अब हॉली इंसब से मुववन करना चाहती है अपनी मा के साथ वो आयरलेंड पहुची है ट्रिप के लिए यहां आचानक से उसे विलियम मिल जाता है विलियम कहता है कि वो उसे फिर से मिलेगा और इसके साथ यह फिल्म यहीं समाप्त हो जाती है